आज बहुत दुख़त दिन है और हम सभी लोग सदन में और सदन के बाहर भी बिपीन रावज जी और उनकी पत्नी और उनके साथ ग्यारा बाहदूर जवान जो अपनी इस दुर्गटना में जान कोई है उनको हम शर्दाजली अर्पित करने के लिए यहां ठैदे हैं वज़ाई यह है कि जो हिलिकाप्टर में यह हाथ साफ हुआ और उसकी जानकारी राजनाथ सिंग जी उस गटना के बारे में एक स्टेट्मेंट दिये उस वक्त हम सभी अपोजिशन लीडर की मांग रही और चेर्मेंट साब से भी हमने कहा जो डेप्टी चेर्मेंट साब की साइड कर रहे थे कि हमने उनसे विनंति की कि सरकार के और से तो स्टेट्मेंट और शर्दान जली हुई सदन के डेप्टी चेर्मेंट के और से भी शर्दान जली अर्पित किया गया लेकिन जो हम महीं एक विरोध विपक्ष का नेता होते हुई है और हमारे सारे पार्टी के फ्लोर लीडर्स इनका सब का कहना इकी था कि हम भी दो-दो मिनिट या एक मिनिट अपने रदपूर्वक्ष रद्दान जली उनको अर्पित करें लेकिन ना सरकार ना चेर हमको अलाव किया नहीं किया तो यह ऐसा दर्शादा है कि बाकी के विशेश तो छोड़िये वो पोलिटिकल है यह तो यह नाशनल लाश्टी है एक बहुत बड़े व्यक्ति जो पहला आदमी चीप अपनी डिफेंस स्टाफ की पोस्ट क्रियेट करके किये थी और वैसा व्यक्ति की जब ऐसे बड़ी खतना हो कि हाथ्सा हो गई उसको श्रद्दान जली आरपन करने के लिए भी अगर हम कुछ समय नहीं मिलता तो बताएं किस तरह की डिमोक्रसी यहाँ चल रही है किस तरह के से यह सदन चलाया जा रहा है और सरकार इसको प्रोटसाइद कर रही है ऐसा चीजों को तो ऐसी जो श्रद्दान जली अरपित करने के लिए भी हमको जो समय नहीं दे रहे हैं इस घटना का हम निंदा करते हैं इसी लिए तो आज हमने ये भी तई किया था तई किये और हमारे जो बारा संसत गांधी स्टाचु के सामने बैठे वे थे सस्पेंडे वहाँ पर जाकर भी उनसे हमने ये कहा कि एक राश्टी दुरगटना ऐसी हो गई है इसी लिए आज के दिन हम ये जो धरना है उस धरने को सस्पेंड करेंगे और एक दिन के लिए वापिस लेंगे सदन में ये भी हम बताना चाहते थे क्योंकि डीटेल से श्रदाण जली अरपित तो सदन में अथेंटिक होती है तो ये हमारा दुर्दव है कि श्रदाण जली अरपन करने के लिए भी सरकार की परमिशन होना चेर भी परविशन देना, यह बड़ा दुल्खाग्य की बात है, इसकी निंदा हम करते हैं, ऐसी घटना है, सदन में हो रही है, ठीक है, पॉलिटिकली अगर वो कोई डिसिजन, अलग-अलग इशू पे लेते हैं, कई, अलग कानून पे लेते हैं, तो वो बात और है, लेकिन एक जो व्यक्ति अपनी जान दिया, पूरी उनकी फैमिली गई, ग्यारा जवान गए, लेकिन उनको स्वध्याजली अर्पित करने का हमको मोखा नहीं मिला, इसलिए हमको बहुत दुख हुआ, और हम इसी के साथ कहेंगे, कि सरकार को सत्बुद्धी दे, और जिस फैमिली क इतना बड़ा हासा हुआ जिस फैमिली का, उन फैमिली के सभी मेंबर्स को एक दुख सहने का शक्ती मिले, ऐसी महीं आशा करता हूँ, और मेरे बाब रदपूरक श्रदाजली अर्पित करके मेरे बाब खुर समाब करता हूँ, और जो गाहल है, उनकी वरुन जी, उनकी स्पीडी रिकवरी के लिए हम चाहते हैं, हम प्रार्थना करते हैं, कि उनकी जल से जल, उनका स्वास्त ठीक हो, और मजबूत बनके वो बाहर आए.